बुधवार 29 दिसंबर को हिंगनघाट नगर स्थित अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने हिंगनघाट थाने के थानेदार संपन्न चौहान को दिए निवेदन में शहर में युवतियों की सुरक्षा के लिए दामिनी दस्ता शुरू करने की मांग की।
इस निवेदन में उल्लेख किया गया है कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एक छात्र संगठन है जो हमेशा छात्रों की समस्याओं के समाधान के लिए कार्यरत है। शिक्षा का घर माने जाने वाले हिंगनघाट शहर में फिलहाल माध्यमिक और उच्च महाविद्यालय शुरू किए गए हैं। शहर में दस हजार छात्र पढ़ रहे हैं। ग्रामीण छात्र भी शिक्षा के लिए शहर में रहते हैं। लड़कियों की संख्या उल्लेखनीय है। शहर में छह प्रमुख कॉलेज और एक महिला कॉलेज है। इसी तरह शिक्षण कक्षाओं में लड़कियों की उपस्थिति भी अधिक है। महिलाओं के खिलाफ हिंसा दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। महिलाओं पर हो रहे अत्याचारों पर अंकुश लगाना चाहिए और पिछले हुई चलित कांड के मामलों ने छात्रों में भय का माहौल पैदा कर दिया है। इस बीच छात्राओं की सुरक्षा के लिए सरकार पुलिस विभाग के माध्यम से गश्त करते हुए दो मोटरसाइकिल और एक चार पहिया वाहन की व्यवस्था करे। झांसी रानी चौक और नंदोरी चौक में भी शिक्षण कक्षाएं और कॉलेज है। वहाँ विद्यार्थियों का जमाव रहता है। दामिनी पथक को यथासंभव कुशल बनाया जाना चाहिए। इस तरह दामिनी पथक को पूरे शहर में सक्रिय किया जाना चाहिए और कॉलेजों के नोटिस बोर्ड पर छात्रों को दामिनी पथक का एक अलग हेल्पलाइन नंबर दिया जाना चाहिए। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की ओर से थानेदार संपन्न चौहान, जिला कलेक्टर प्रेरणा देशभ्रतार, जिला पुलिस अधीक्षक प्रशांत होलकर और तहसीलदार सतीश मसाला को भेजे गए निवेदन में यह मांग की गई है। इस अवसर पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पदाधिकारी वैभव वानकर, नगर मंत्री कीर्तेश सापले सहित अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता उपस्थित थे। BCN news के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।